Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज है 17 अक्टूबर 2020, एक नई दिन के Current Affairs की शुरुआत करते हैं। किस बैंक ने Central Bank of the Year award 2020 जीत लिया है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा। बैंक ऑफ घाना जो है इन्होंने Central Bank of the Year award 2020 है वो यहाँ पर जीत लिया है। गाइज हम यहाँ पर घाना के बारे में बात कर लेते हैं तो इसके इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं मैं आपको बता देता हूँ। घाना अफ्रीका महाद्वीप में स्थित एक देश है। बैंक ऑफ घाना जो है इसकी फुल फॉर्म होगी। अच्छा, इसकी स्थापना 1957 में हुई थी। इसका मुख्यालय अकरा घाना के अंदर देखने को मिलेगा और यहाँ के गवर्नर हैं एंस्टर कार्मिना येडू एडिशन। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। किसने Central Bank of the Year 2020 के गवर्नर ऑफ the year का पुरस्कार है वो यहाँ पर जीता है? तो ये जीता है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा यहाँ पर डी आपका करेक्ट है। मार्क कार्नी जो है इन्होंने यहाँ पर Central Bank of the Year award 2020 में गवर्नर ऑफ the year का अवार्ड है वो यहाँ पर जीत लिया है। ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट होगा। अच्छा, Mark Carney Bank of England के गवर्नर हैं और मार्क कार्नी को बैंकिंग के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए गवर्नर ऑफ the year पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर याद रखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। किस राज्य की सरकार ने स्वच्छ पेयजल के लिए Sujal drink for tap mission योजना की शुरुआत की है? तो यहां पर यह शुरुआत की है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा बी, उड़ीसा की सरकार के द्वारा यहां पर Sujal drink for tap mission योजना की शुरुआत की गई। ऑप्शन नंबर आपका यहां पर बी करेक्ट होगा। गाइस इस योजना के तहत उड़ीसा राज्य के सभी शहरों क्षेत्रों में पानी के कनेक्शन प्रदान करना और स्वच्छ जल उपलब्ध कराना ताकि गांवों की महिलाओं को पानी लेने के लिए दूर न जाना पड़े, इस योजना का एक मेन लक्ष्य होगा। ये एक मेन इसका यहाँ पर एक पॉइंट आपको यहाँ पर याद रखना है। यहाँ पर बात की जाए उड़ीसा राज्य की तो स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1936 को। राजधानी है भुवनेश्वर, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक, बीजू जनता दल पार्टी से आते हैं। गवर्नर हैं गणेशी लाल, मुख्य न्यायाधीश हैं मोहम्मद रफ़ीक। लोकसभा की सीटें हैं 21, राज्यसभा की सीटें 10 आपको देखने को मिलेंगी और विधानसभा की सीटें एक सौ सैंतालीस आपको देखने को मिलेंगी। राजकीय पशु है सांबर और राजकीय पक्षी है इंडियन रोलर और राजकीय वृक्ष है अशोक। यहाँ पर चार पड़ोसी राज्य भी है, पश्चिम बंगाल है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, आंध्र प्रदेश जो कि आपका आपका जो तेलंगाना है वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। उड़ीसा में स्थित चिल्का झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है और इसे लंगूर झील भी कहा जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बन जाता है। भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध, यह उड़ीसा के महानदी पर स्थित है। अब्दुल कलाम द्वीप, व्हीलर द्वीप, यह भी उड़ीसा के तट पर ही आपको देखने को मिलेगा। किस बैंक ने healthy life programme, healthy life programme को लॉन्च किया है? तो गाइज ये लॉन्च किया गया है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा S D F C, option number आपका यहाँ पर बी करेक्ट होगा। अच्छा, यहाँ पर इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट हम जान लेते हैं। देखो, H D F C bank ने अपने ग्राहकों का ध्यान रखने हेतु हेल्दी लाइफ प्रोग्राम की शुरुआत की है और इस सेवा के तहत बैंक अस्पताल का बिल चुकाने के लिए ग्राहकों को 40 लाख रुपए तक का अनसिक्योर्ड पर्सनल लोन जो है यहाँ पर अनसिक्योर्ड लोन जो है वो भी यहाँ पर देगा। एच डी एफ सी की बात करें यहाँ पर हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन जो है इसकी फुल फॉर्म होगी। स्थापना अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में हुई है। अध्यक्ष जो इसका मुख्यालय है वो है मुंबई में। अध्यक्ष है यहाँ पर सी एम वासुदेव। अच्छा, प्रबंधक निर्देशक हैं आदित्य पुरी और एम डी और सी ई ओ शशिधर जगदीशन आपको देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, विश्व छात्र दिवस जो कि अब्दुल कलाम के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, यह दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा ए, आपका करेक्ट होगा 15 अक्टूबर को। अच्छा, यहाँ पर इसके बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट हम जान लेते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम का जन्मदिन 15 अक्टूबर 1931 का इनका जन्म हुआ है, होता है। तमिलनाडु के रामेश्वरम में हुआ था और इन्होंने भारत के मिसाइल मैन के भी नाम से इनको हम जानते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम को विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से भी इन्हें यहाँ पर सम्मानित किया गया था। डॉक्टर कलाम भारत के 11वें राष्ट्रपति देखने को आपको मिलते हैं। तो ये भी एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बन जाता है। किस कंपनी ने छात्रों और शिक्षकों को सशक्त बनाने के लिए ए आई सी टी ई जो है उसके लिए साझेदारी की है? तो ये यहाँ पर की है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा माइक्रोसॉफ्ट के साथ, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका डी करेक्ट होगा। अच्छा, ए आई सी टी ई के लर्निंग पोर्टल के माध्यम से माइक्रोसॉफ्ट 1500 से अधिक ऑनलाइन कोर्स छात्रों और शिक्षकों की निःशुल्क उपलब्धता यहाँ पर करवाएगा। बात हो रही है माइक्रोसॉफ्ट की, तो स्थापना हुई थी 4 अप्रैल 1975 को, मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी के अंदर देखने को मिलेगा, जो कि संयुक्त राज्य अमेरिका के अंदर स्थित है। अच्छा, सीईओ है सत्य नडेला। स्थापना जो है वो है बिल गेट्स और पॉल एलन। पॉल एलन की डेथ 2018 दिसंबर मंथ के अंदर हो गई थी, तो ये भी चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। एडीबी ने किस राज्य में जल आपूर्ति के लिए 300 मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो ये यहाँ पर दी है, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा डी जो है वो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, राजस्थान के द्वारा। ठीक है, तो यहाँ पर बात हो रही है यहाँ पर एडीबी यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक यानी कि एशियाई विकास बैंक की, जिसकी स्थापना उन्नीस अप्रैल उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को हुई थी। इसका मुख्यालय आपको मनीला फिलीपींस में देखने को मिलेंगे और अध्यक्ष जो है वो है मसात्सुगु असाकावा। ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है। दिल्ली की सरकार ने दिल्ली को प्रदूषण मुक्त करने के लिए अपनी नई नीति के तहत किन वाहनों पर रोड टैक्स में छूट देने की घोषणा की है? तो कल मैंने आपको ये क्वेश्चन करवा चुका हूं। ये यहां पर दी है ऑप्शन नंबर ए आपको बैटरी चालित जो वाहन है, यानी कि आपका यहां पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। इलेक्ट्रिकल वाहन नीति के तहत दिल्ली को पूरी तरीके से प्रदूषण रहित बनाने के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों पर बड़े पैमाने पर लोगों को प्रोत्साहित और जागरूक करने के लिए यहाँ पर ये जो कदम है रोड टैक्स हटाने का, वो यहाँ पर दिल्ली सरकार के द्वारा लिया गया। अच्छा, दिल्ली सरकार के आपको कमेंट करके बताना है दिल्ली सरकार के उपराज्यपाल जो है वो यहाँ पर कौन है, कमेंट करके सभी लोग बताएंगे कौन है। भारत पे ऑनलाइन पेमेंट ऐप ने अपने टीम भारत पे अभियान के लिए कितने क्रिकेट स्टार्स को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये टोटल बनाया है 11 क्रिकेटरों को। अच्छा, टीम जो है यहाँ पर टीम भारत पे में रोहित शर्मा, जसप्रीत बुमराह, इसके अलावा यहाँ पर आपको राहुल, इसके अलावा शमी, इसके अलावा जडेजा, रैना, अय्यर, शो, इसके अलावा सैमसन, ठीक है, और इसके अलावा चहल और यहाँ पर शुभमन गिल जो हैं वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अच्छा, भारत पे की बात की जाए यहाँ पर तो ये एक ऑनलाइन पेमेंट प्लेटफॉर्म है, इसका मुख्यालय नई दिल्ली में देखने को मिलेगा और सीईओ और यहाँ पर सह संस्थापक हैं ऐश्वर ग्रोवर जो हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे।
विश्व हस्त प्रक्षालन दिवस जो है यहाँ पर हैंड वॉशिंग डे जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये हम मनाते हैं 15 अक्टूबर को। गाइज आपको एक टारगेट दे रहा हूं आज का, ठीक है, आपको कोई भी 15 दिन जो है वो आपको कमेंट सेक्शन में लिखते हैं, देखते हैं आपको कितने डेज आपको आते हैं इस मंथ के, क्योंकि मैंने आपको काफ़ी बार रिवाइज करवाया है। इस दिन को मनाने के उद्देश्य हाथों को अच्छी तरह से धोने और के फायदों और महत्व के बारे में लोगों को जागरूक करना है। कोरोना महामारी के दौरान लोगों को हाथ धोने के लिए प्रोत्साहन करने के लिए कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए यहाँ पर ये जो कदम है वो उठाया जाता है। विश्व हस्त प्रक्षालन दिवस 2020 की जो थीम है हैंड हाइजीन फॉर ऑल जो है वो रखी गई है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थीम है वो मानी जा रही है। भारतीय सेना और किस राज्य की पुलिस ने आतंकवाद विरोधी अभ्यास सुरक्षा कवच को शुरू किया है? ये किया गया, ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा। यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, महाराष्ट्र। ठीक है, सुरक्षा कवच अभ्यास का उद्देश्य आतंकवाद विरोधी कार्रवाई में सैनिकों को संयुक्त प्रशिक्षण प्रदान करना ताकि राज्य की पुलिस किसी भी आतंकवाद गतिविधि से निपट सके। महाराष्ट्र की बात करें तो यहाँ पर राजधानी है मुंबई। मुख्य मुख्यमंत्री जो हैं वो है उद्धव ठाकरे, जो कि बीजेपी पार्टी से आते हैं। गवर्नर हैं भगत सिंह कोश्यारी। मुख्य न्यायाधीश हैं वो है दीपांकर दत्ता। राजकीय पशु है गिलहरी, राजकीय पक्षी है कबूतर और वृक्ष है आम। छह पड़ोसी राज्य हैं यहाँ पर गोवा, कर्नाटक, तेलंगाना, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और यहाँ पर गुजरात जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे महाराष्ट्र के। अच्छा, यहाँ पर लोकसभा की सीटें कितनी है? 48 है। राज्यसभा की सीटें 19 है और यहाँ पर लोकसभा की सीटें हैं 288, जो कि बहुत यहाँ पर विधानसभा की, सॉरी ये है लेजिस्लेटिव, ठीक है, विधानसभा, ये है लोकसभा और ये है राज्यसभा। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय ग्रामीण महिला दिवस, इंटरनेशनल रूरल वुमेन्स डे के रूप में कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है सी 15 अक्टूबर को हम यहाँ पर मनाते हैं। इस दिवस को मनाने के उद्देश्य ग्रामीण गरीबी उन्मूलन में ग्रामीण महिलाओं के महत्व के प्रति लोगों को जागरूक करना, ग्रामीण महिलाओं की आर्थिक स्थिति में सुधार करना, महिलाओं के सशक्तिकरण को बढ़ावा देना। इस दिवस को मनाने की घोषणा संयुक्त राष्ट्र ने की थी, तो ये चीज भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने स्कूली शिक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने के लिए किस परियोजना को मंजूरी दी है? तो ये यहाँ पर दी है ऑप्शन नंबर बी स्टार्स जो है वो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। इस परियोजना विश्व बैंक द्वारा समर्थित है और स्टार्स परियोजना का उद्देश्य शिक्षण, अध्ययन और परिणाम व्यवस्था को मजबूत करना है और यह इस परियोजना के माध्यम से डिजिटल शिक्षा को बढ़ावा देना और प्रैक्टिकल तरीके से बच्चों को पढ़ाना, ये इसका मेन उद्देश्य है, वो रखा गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कृषि एवं खाद्य संगठन यानी कि यहाँ पर अगर हम बात करें ए एफ ए ओ की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में कितने रुपए का स्मारक सिक्का है वो जारी किया है। अगर हम यहाँ पर बात करें एफ ए ओ की यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, और इन्होंने जारी किया है पिचहत्तर रुपए का। अच्छा, फूड एंड एग्रीकल्चर की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1945 को, 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। इसके हेडक्वार्टर्स आपको रोम इटली में देखने को मिलेंगे। अच्छा, इसके अध्यक्ष कौन है यहाँ पर? इसके अध्यक्ष है क्यू डिंग्यू, ठीक है, डेंग्यू। पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है United Nation Economics and Social Council. ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है। एफ ए टी एफ ने किस देश को एनहेंस फॉलो अप सूची में शामिल किया है? तो ये शामिल किया गया है ऑप्शन नंबर आपका क्या करेक्ट होगा यहां पर? ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट होगा ए, पाकिस्तान। ये मैं कल करवा चुका हूं आपको, शायद एक क्वेश्चन रिपीट हो गया है आपका, ठीक है। तो ये चीज आपको यहां पर याद रखनी है। अच्छा, ये वैसे ग्रे लिस्ट है जो यहां पर आपको दे रखी है, ठीक है। एफ ए टी एफ की बात की जाए तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है, वित्तीय कार्रवाई कार्यबल जो है, इसकी स्थापना 1989 को पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है और अध्यक्ष है यहाँ मार यहाँ पर मार्कस प्लेयर, ये चाइना के हैं, ठीक है। चलिए, आज का जो आपका टेस्ट का जो क्वेश्चन है यहाँ पर, ठीक है, आज का जो आपका टेस्ट का क्वेश्चन है, किस राज्य में मानसिक स्वास्थ्य के लिए टोल फ्री सरकारी हेल्पलाइन मन संवाद शुरू किया है, ये आपको बताना है कि किस राज्य में शुरू किया गया है। अगर गाइज अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और 2000 लाइक तक इस वीडियो को पहुंचाने का जो टारगेट है आप उसे पूरा कीजिए। वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में करना है। देखते हैं कितने लोगों को यहाँ पर पूरा नॉलेज है वो यहाँ पर इस क्वेश्चन के बारे में। अगर आप इस क्वेश्चन का आंसर जानना चाहते हैं तो आप हमारे लास्ट यानी कि कल के दिन का Current Affairs भी देख सकते हैं। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। So guys, thank you everyone, thank you so much.